तेरी मुरली सगा सुनो सुमिरन में शिव बाबा तेरी आद गूजे मेरी हड़ड़कन में शिव बाबा उम शंती आज प्यारे बाप दादा के साकार इश्वरिय मधूर महवाक्य हैं 18 जून 2024 आज की मुरली के सार में बाबा ने फूलों का सक्षादकार कराते हुए, विशुलाइज कराते हुए कहा कि बच्चों को ऐसा खुशबुदार फूल बनना है बच्चे जानते हैं पहले हम बने थे, कोई गुलाब के फूल, कोई मोतिये के फूल, अथवा कोई हीरे भी बने थे, अब फिर बनना है बाबा कहे अभी तुम सच सच हीरे मोति बनते हो, फिर सचे में सब गुण चाहिए बाबा कहे एक तो पढ़ना है, दुसरा अवगुणों को निकालना है, बच्चों को अंधों की लाठी बन बाप का परिचय देना है साथ में कहा, जितने जिसमें गुण है, उतना औरों को भी दान दे आप समान बना सकते है इसलिए बाबा कहते हैं, बच्चे अपना पोता मेल रखो, अपने गुणों का हमारे में कोई अवगुण तो नहीं है, हम कितने गुणवान बने है फिर कहा जब किसी को बाबा का परिचे देते हैं, तो पहले पहले बाबा की महिमा करनी है, फिर बुद्धी में बिठाना है, हम इश्वरियमत पर है, इश्वर ने कहा है, here no evil, see no evil, talk no evil, फिर अटेंशन दिलाया कि कोई भी उल्टी चलन चलते हैं, तो बाब का नाम बदनाम कर करते हैं, दिह अभी मान वाले की एक्टिविटी ही अलग होंगी, देखेंगे ऐसे एक्टिविटी हैं, तो फिर जैसे सब पर कलंक लग जाता है, तो गोया बाब की निंदा कराते हैं, करेक्टर्स बहुत अच्छे चाहिए, बाबा एक-एक बच्चे को बैठ देखते हैं, इसमें क्या खामे हैं, जो निकालनी चाहिए, बाब की नजर एक-एक के गुणों पर पड़ेंगी, बाबा उनको प्यार करते हैं, फिर कहा बाब कहते रहते हैं, आपे ही करे सो देवता, कहने से करे वह मनुष्य, जो कहने से भी न करे, वह आपे समझ जाए, और अटेंशन दिया कि अवगुण बहुत निंदा कराते हैं, मनुष्यों को वहम पढ़ता हैं, भगवान इनको पढ़ाते हैं, वह कैसे इनको पढ़ाएंगे, इनकी चलन तो देखो कैसी हैं, और साथ में कहा कि टाइम बहुत कम है, कल भी शरीड शुड़ सकता है, बाब की याद नहीं तो अंतकाल क्या स्थिती रहेंगी, सुनते हैं प्यारे बाप दादा के इन अनमोल मधूर महवाक्यों को विस्तार से, आज बाबा कहे, मीठे बच्चे, अब गुणों को निकालने का पूरा पुरशार्थ करो, जिस गुण की कमी है, उसका पोता मेल रखो, गुणों का दा आज बाबाने मुरली से प्रश्न पूछा, गुणों बनने के लिए कौन सी पहली पहली श्रिमत मिली हुई है, उत्तर में बाबाने दो श्रिमत बताई, बाबा कहे, मीठे बच्चे गुणों बनना है, तो पहला किसी की भी देह को मत देखो, अपने को आतमा समझो, एक बा बाब को देखो, मनुष्य मत को नहीं देखो, दुसरा, दिह अभिमान के वश ऐसी कोई एक्टिविटी ना हो, जिससे बाब का वा ब्रम्हन कुल का नाम बदनाम हो, उल्टी चलन वाले गुणवान नहीं बन सकते, उन्हें कुल कलंकित कहा जाता है, ओम शांती, बाब दादा के हाथ में मोतिय के फूल थे, तो बाबने कहा कि बाप दादा साक्षातकार कराते हैं, ऐसा खुशबुदार फूल बनने का, बच्चे जानते हैं, हम फूल बने थे, गुलाब के फूल, मोतिय के फूल भी बने थे, अथवा हीरे भी बने थे, अब फिर बन रहे हैं, यह है स बच्चे आगे तो जूठे थे, बाबा केते हैं अभी तुम सच्चे सच्चे फूल्स, चमकदार हीरे सच सच बनते हो, पहले तो अब गुण थे, इसलिए जूठे थे, अभी तुम बच्चे सच्चे बनते हो, जूठ ही जूठ सच की रती भी नहीं, तो फिर सच्चे में सब गुण भी चाहिए, जितने जिसमें गुण है, उतना औरों को भी दान दे, आख समान बना सकते हैं, इसलिए बाप बच्चों को कहते रहते हैं, बच्चे पोता मेल रखो, अपने गुणों का, हमारे में कोई अब गुण तो नहीं है, देवी गुणों में क्या कमी है, रात को रोज अपना कोता मेल निकालो, दुनिया के मनुष्यों की तो बात ही अलग है, तुम अभी मनुष्यतों नहीं हो ना, तुम हो ब्राम्हन, अर्थात बाबा केते हैं, अभी तुम्हारा और उन्चा स्टेटस हो गया है, ब्राम्हन हो, बल मनुष्यतों सब मनुष्य ही है, बड़े religious minded नरम दिल होते हैं, दुनिया में तो मनुष्यों के गुणों की variety हैं, और जब देवता बनते हैं, तो देविगुण तो सब में हैं, बकी पढ़ाई के कारण मर्तबे कम हो पढ़ते हैं, एक तो पढ़ना है, दुसरा अव गुणों को निकालना है, बाबा कहे एक त बेठा हुआ हैं, शुद्र कुल में मनुष्य मत हैं, ब्राम्हन कुल में हैं इश्वर्य मत, पहले पहले तुमको बाब का परिचय देना है, तुम बताते हो फलाना आर्ग्यू करते हैं, बाबा ने समझाया था, लिख दो हम ब्राम्हन अथ्वा बीके हैं इश्वर्य मत प पर चल हम देवता बनते हैं, मनुष्य मत बिलकुल छोड़ दी हैं, फिर तुमसे कोई आर्ग्यू कर न सके, कोई कहे यह कहां से सुना, किसने सिखाया, तुम कहेंगे हम है इश्वर्य मत पर, प्रिर्णा की बात नहीं, बिहद के बाप इश्वर से हम समझे हुए हैं, बोलो के शास्त्र मत पर तो हम बहुत समय चले, अब हमको मिली है इश्वर्य मत, तुम बच्चों को बाप की ही महिमा करनी हैं, पहले पहले बुधी में बिठाना है, हम इश्वर्य मत पर हैं, मनुष्य मत पर हम चलते नहीं, इश्वर ने कहा है, Here no evil, See no evil, Talk no evil, Do no evil, Think no evil, मनुष्य मत है, बाब को देखो, शरीर को नहीं देखो, यह तो पतित शरीर है, इनको क्या देखने का है? इन आखो से यह नहीं देखो, बाबा कहे इन आखो से यह नहीं देखो, यह शरीर तो पतित का पतित ही है, यहां के यह शरीर तो सुधरने नही और ही पुराने होने हैं, दिन प्रते दिन सुधर्ती है आत्मा, आत्मा ही अविनाशी है, इसलिए बाप कहते हैं, see no evil, शरिर को भी नहीं देखना, देह सहीत देह के जो भी धरम है, उनको भोल जाना है, आत्मा को देखो, एक परमात्मा बाप से सुनो, इसमें ही महनत है, जो होश्यार होंगे, उनको पद भी इतना उच मिलेगा, सेकेंड में जीवनमक्ती मिल सकती है, परन तु अगर पुरा पुरुशार्थ नहीं किया, तो फिर सजाए भी बहुत खानी पड़ेंगी, तुम बच्चे अंधों की लाठी बनते हो, बाप का परिचय देने के आत्मा कहां आती जाती है क्या, बाबा कहते हैं शरीर आता जाता है इसलिए उसको जगर चाहिए, आत्मा कहीं आती जाती है क्या, शरीर में एक जगर बैठी रहती है, आत्मा के कितनी छोटी सी जगर होंगी, विचार की बात है, आत्माओं का जुंड होगा, शरीर के भीट में आत्मा कितनी चोटी है, वह कितनी थोड़ी जगर लेंगी, तुमको तो रहने के लिए बहुत जगर चाहिए, अभी तुम बच्चे विशाल बुद्धी बने हो, बाप नई बाते समझाते हैं, नई दुनिया के लिए, और फिर बताने वाला भी नया है, मनुष्य तो सबस रहम मांगते रहते हैं, अपने में ताकत नहीं है, जो अपने पर रहम करे, तुमको तो ताकत मिलती है, तुमने बाप से वर्सा लिया है, और कोई को रहम दिल नहीं कहा जाता है, मनुष्य को कभी देवता नहीं कह सकते हैं, रहम दिल एक ही बाप है, जो मनुष्य को देव इसलिए कहते हैं बाप को भी कहते हैं उचे ते उचा जिससे विश्व की बादशाही मिलती है। देखेंगे ऐसी एक्टिविटी हैं तो फिर जैसे सब पर कलंक लग जाता है। मैनर्स बहुत अच्छे चाहिए तुम्हारे कैरेक्टर्स बदलने में कितना टाइम लगता हैं। तुम समझते हो कोई-कोई के करेक्टर्स बहुत अच्छे फर्स क्लास होते हैं। वह दिखाई भी पड़ेंगे। बाबा एक-एक बच्छे को बैठ देखते हैं। इसमें क्या खामी हैं, जो निकालनी चाहिए। एक-एक के जाँज करते हैं। खामिया तो सब में है, तो बाप सब को देखते रहते हैं, रिजल्ट देखते रहते हैं, बाप का तो बच्चों पर लव रहता है ना, बाबा कहे बाबा का बच्चों पर प्यार है, इसलिए बाबा बच्चों की कोई कमी देख नहीं सकते हैं, इसलिए गुणवान बनाने का पुर्शार्स कराते हैं, जानते हैं इन में यह खामी है, इस कारण यह इतना उच्पद पा नहीं सकेंगे, अगर खामिया नहीं निकली तो बड़ा मुश्किल है, देखने से ही मालुम पड़ जाता है, यह तो जानते हैं, अभी टाइम पड़ा है, एक एक की जांच करते हैं, बाब की नजर एक एक के गुणों पर पड़ेंगी, उचते हैं, तुम्हारे में कोई अवगुन तो नहीं है, बाबा की आगे तो सच बता देते हैं, कोई कोई को दिह अभिमान रहता हैं तो नहीं बताते हैं, बाब तो कहते रहते हैं, आपे ही करे सो देवता, कहने से करे वह मनुश्य, जो कहने से भी ना करे, वह डेश डेश आपे ही समझ जाओ। बाबा कहते रहते हैं, जो भी खामिया है इस जन्म की, वह बाप के आगे आपे ही बताओ। बाबा तो सबको कह देते हैं, खामिया सरजन को बताने चाहिए। शरीर की बिमारी नहीं, अंदर की बिमारी बतानी है, तुम्हारे पास अंदर में क्या-क्या आसुरी खयालात रहते हैं, तो इस पर बाबा समझाएंगे, बाबा कहे बताएंगे तो समझाएंगे, इस हालत में तुम इतना उचपद नहीं पा सकेंगे, जब तक अवगुन नि इनकी चलन कैसी है यह तो बाप जानते हैं तुम्हारे गुण कैसे फर्स क्लास होने चाहिए अवगुण छिपा देंगे तो कोई इतना तीर नहीं लगेगा इसलिए जितना हो सके अपने में अवगुण जो है उनको निकालते जाओ नोट करो हमारे में यह यह खामी है तो दिल अंदर में खाएंगी घाटा पड़ता है तो दिल खाती है व्यापारे लोग अपना खाता रोज निकालते हैं आज कितना फाइदा हुआ रोज का खाता दिखते हैं यह बापी कहते हैं रोज अपनी चलन देखो नहीं तो अपना न इसलिए देही अभीमानी बनने के लिए ही सब पुर्षार्त करते हैं। यह तो समझ सकते हो। जन्मते ही राजा कोई होता नहीं। देही अभिमानी बनने में टाइम लगता है ना, यह भी तुम समझते हो, अभी हमको वापस घर जाना है, बाप के पास बच्चे आते हैं, कोई छे मास बाद आते हैं, कोई आठ मास बाद भी आते हैं, तो बाबा देखते हैं, इतने समय में क्या उन्नती हुई है, दिन प्रते बनाने, ऐसी पढ़ाई तुम छोड़ देते हो, अरे, वर्ड गौड फाधर पढ़ाते हैं, इसमें एपसेंट, माया कितनी प्रबल हैं, बाबा केते हैं, कई बार बाबा को बच्चों को देखकर वंडर लगता है, माया कितनी प्रबल है जो हरा देती हैं, फर्स क्लास पढ तुम है स्वर्ग तरफ, लात है नर्ग तरफ, तुम हो संगम योगी ब्रामहन, यह पुरानी रावन की दुनिया है, हम वाया सुखधाम शांति धाम तरफ जाएंगे, बच्चों को यही याद रखना पड़े, ताइम बहुत कम है, कल भी शरीर छूट सकता हैं, बाब की य याद नहीं होंगी, तो अंतकाल फिर जैसे स्थिती वैसा पद, बाप समझाते तो बहुत हैं, यह सब गुप्त बाते हैं, नौलेश भी गुप्त हैं, यह भी जानते हैं, कल्प पहले जिसने जितना पुरशार्थ किया हैं, वही कर रहे हैं, ड्रामा अनुसार बाप ही, कल पहले मुआफिक समझाते रहते हैं, इसमें फरक में ही पढ़ सकता, बाप को याद करते रहो, तो तुम्हारे विकरम विनाश हो जाएंगे, सजा नहीं खानी चाहिए, बाबा कहें सजा नहीं खानी चाहिए, नहीं तो पद कम हो जाएगा, बाप के सामने सजाए बैठ तो बाप क्या कहेंगे, तुमने साक्षातकार भी किया है, उस समय माफ नहीं कर सकते, इन द्वारा बाप पढ़ाते हैं, तो इन का ही साक्षातकार होगा, इन द्वारा वहां भी समझाते रहेंगे, इन ब्रम्हा द्वारा वहां भी समझाते रहेंगे, तुमने यह यह किया, फिर उस समय बहुत रोएंगे, चिलाएंगे, अफसोस भी करेंगे, बिगर सक्षातकार सजा दे न सके, इसलिए बाबा कहते हैं, जो कहते हैं ना ट्रिबूनल बैठती हैं, वहाँ बाबा समझाएंगे, तुमने यह यह किया, उसकी यह सजा हैं, कहेंगे तुमको इतना पढ़ाते थे, फिर ऐसे ऐसे काम किये, तुम भी समझते हो, रावन की मत पर हमने कितने पाप किये हैं, किसे चमाठ मारी हैं, भारत वसी ही कितना गिरे हैं, बाब आकर समझाते हैं, अभी तुमको कितनी समझ मिली हैं, सो भी नंबरवार समझते हैं, ड्रामा अनुसार, आगे भी ऐसे ही इस समय तक के यह रिजल्ट थी, बाबा केते हैं ड्रामा ऐसा हुब हुचलता रहता है, सेम रिजल्ट है, बाप बताएंगे तो सही ना, तो बच्चे अपनी उन्नती करते रहे, माया ऐसी है जो देही अभिमानी रहने नहीं देती है, यह बड़ी सबजेक्ट है, अपने को आत्मा समझ बाप को याद करो, तो पाप भस्म हो जाएंगे, अच्छा, मिठे मिठे सकिलधे, बच्चो प्रती, मात पिता, बाप दादा का, याद प्यार और गुद मॉर्निंग, रुहानी बाप की रुहानी बच्चो को नमस्ते, हम रुहानी बच्चो की रुहानी मात पिता, बाप दादा को, याद प्यार गुड मॉर्निंग और नमस्ते सारी मूरली से धारना के लिए सार है पहला दिह अभिमान में आने से पाप जरूर होते हैं दिह अभिमानी को ठोर नहीं मिल सकती इसलिए दिही अभिमानी बनने का पुर्शार्थ करना है कोई भी करम बाप की निंदा कराने वाला न हो दुसरा अंदर की बिमारिया बाप को सच सच बतानी है अवगुण चिपाने नहीं है अपनी जाच करनी है कि मेरे में क्या क्या अवगुण है पढ़ाई से स्वयम को गुणवान बनाना है आज बाबा ने वर्दान दिया हद की रॉयल इच्छाओ से मुक्त रहे सिवा करने वाले निश्वार्थ सिवाधारी भाव स्पश्टी करन है जैसे ब्रम्हा बाप ने करम के बंधन से मुक्त न्यारे बनने का सबुद दिया सिवाई सिवा के स्निह के और कोई बंधन नहीं सिवा में जो हद की रोयल इच्छाए होती हैं वह भी हिसाब किताब के बंधन में बानती है सच्चे सिवाधारी इस हिसाब किताब से भी मुक्त रहते हैं जैसे देह का बंधन देह के संबंद का बंधन है ऐसे सिवा में स्वार्थ यह भी बंधन है इस बंधन से वा रोयल हिसाब किताब से भी मुक्त निस्वार्थ सिवाधरी बनो आज बाबा ने निस्वार्थ सिवाधरी का भावारत बताया कि जो हद की इच्छाए होती है वो हद की इच्छाए भी स्वार्थ है और स्वार्थ बंधन बानता है इसलिए बाबा कहते हैं, ना देह, ना देह के संबंद में, ना सिवा में, कोई भी बंधन ना हो, निस्वार सिवा करनी है, जिसका ही फल मिलता है. आज का स्लोगन है, वाइदो को फाइल में नहीं रखो, फाइनल बन कर दिखाओ. आज 18 जून का अव्यक्त इशारा है, इशारे का लक्षे है, करम योगी बनो. आज बाबा ने लक्ष दिया, लास्ट आते भी फास्ट जाने का सहज साधन है, सदा करम योगी बन कर रहना. करम भी करो और याद में भी रहो. करम में इतना बिजीना हो जाओ, जो अपना ओरिज एक स्थिती में रहकर, शरिर का आधार लो करम इंद्रियों से करम कराए, करम पुरा हुआ, म्यारे हो गए, यही करम योग की स्टेज सहज करमातित बना देंगी, जब चाहे करम में आए, और जब चाहे म्यारे हो जाए. आज बाबा ने लास्ट सो फास्ट जाने की विधी बताई करम योगी बनकर करम करना, और उसके लिए अभ्यास बताया कि जब चाहे करम इंद्रियों का आधार लेकर करम करे, और जब चाहे करम इंद्रियों से ज्यारे हो करम योगी बन जाए, इसी स्थिती से करमातित अव वर्दानी हात हमारे सिर पर हैं, याद की यह छत्री सुपसे बड़ी सेफटी का साधन है, दुसरा स्वमान है, मैं आत्मा उस सर्वशक्तिमान बाप के साथ कमबाइन हूँ, तो उनकी मदद का सदा अनुभव होता रहेगा, और तिसरा स्वमान है, करावनहार करा रहा है, मैं आत्मा निमित करनहार बन करम कर रही हूँ, यह स्मर्ती निमित और निर्मान चित बना देंगी, सदा हलका पन का अनुभव करेंगे, अच्छा, उम शांती, शुक्रिया बाबा शुक्रिया